नमस्कार, मैं Dr. Jeetendra Pande उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय से कंप्यूटर सिस्टम आर्किटेक्चर की इस लेक्चर सीरीज के अंतर्गत आज हम चर्चा करेंगे MODES OF TRANSFER की। पिछले लेक्चरों में हमने अब तक जाना कि चाहे पेरिफेरल डिवाइसेस हो या फिर सीपीयू हो, जो भी डेटा स्टोर होता है अल्टीमेटली वो मेमोरी में ही होता है। सीपीयू सिर्फ उस डेटा को प्रोसेस करता है, प्रोसेस होने से पहले भी वो ऑपरेंड मेमोरी में ही स्टोर्ड होते हैं और डेटा पर प्रोसेसिंग के बाद भी अल्टीमेट डेस्टिनेशन डेटा का मेमोरी ही होता है या फिर पेरिफेरल डिवाइसेस होते हैं। सीपीयू और इनपुट आउटपुट डिवाइसेस के बीच में जो डेटा ट्रांसफर होता है वो बहुत सारे तरीके से हैंडल किया जा सकता है। कुछ तरीकों में सीपीयू इंटरमीडिएटरी पाथ की तरह एक्ट करता है कि जो इनपुट आउटपुट डिवाइस है वहाँ से पहले वो डेटा मेमो, अ, सीपीयू में जाता है और सीपीयू से फिर मेमोरी में ट्रांसफर करता है। और कुछ तरीकों में सीपीयू इनपुट आउटपुट डिवाइस या पेरिफेरल डिवाइस और मेमोरी के बीच में इंटरवेन नहीं करता, वो दोनों आपस में डायरेक्टली डेटा ट्रांसफर कर लेते हैं। तो डेटा ट्रांसफर के सीपीयू और पेरिफेरल डिवाइसेस के बीच में तीन तरीके हैं। पहला है प्रोग्राम्ड इनपुट आउटपुट, दूसरा है इंटरप्ट इनिशिएटेड इनपुट आउटपुट और तीसरा है direct memory access. Programmed input output organisation में जो भी इनपुट आउटपुट इंस्ट्रक्शंस हैं वो कंप्यूटर प्रोग्राम में लिखे होते हैं। कोई भी डेटा ट्रांसफर जो है, किसी भी डेटा आइटम का जो ट्रांसफर है वो एक कंप्यूटर में प्रोग्राम में जो इंस्ट्रक्शन लिखा होता है उसके माध्यम से इनिशिएट किया होता है, किया जाता है। यानी कि डेटा ट्रांसफर किसी इंस्ट्रक्शन के माध्यम से इनिशिएट किया जाता है। और जो ये ट्रांसफर होता है ये जो सीपीयू के रजिस्टर हैं और पेरिफेरल डिवाइसेस के बीच में होता है। और फिर उस प्रोग्राम में कुछ दूसरे प्रकार के इंस्ट्रक्शंस होते हैं जो सीपीयू रजिस्टर से मेमोरी में उस डेटा को ट्रांसफर करते हैं। यानी कि कुछ इंस्ट्रक्शंस ऐसे हैं, इंस्ट्रक्शंस के माध्यम से आप पेरिफेरल डिवाइसेस से पहले सीपीयू में, सीपीयू के रजिस्टर में उस डेटा को स्टोर करते हैं टेम्परेरीली, और फिर कुछ दूसरे इंस्ट्रक्शंस के माध्यम से वो सीपीयू रजिस्टर्स में जो डेटा स्टोर है उसे अल्टीमेटली मेमोरी में स्टोर कर दिया जाता है।
Programmed input output mode of transfer में चूँकि जो डेटा है वो सीपीयू के थ्रू प्रोसेस हो रहा है, यानी इंटरमीडिएटरी डेटा जो है वो सीपीयू रजिस्टर में स्टोर किया जा रहा है, इसलिए सीपीयू द्वारा जो भी पेरिफेरल डिवाइस है जिससे डेटा ट्रांसफ़र किया जा रहा है, उसकी कांस्टेंट मॉनिटरिंग की आवश्यकता पड़ती है। एक बार अगर डेटा ट्रांसफ़र इनिशिएट हो गया तो उसके बाद सीपीयू को लगातार उस पेरिफेरल डिवाइस के इंटरफेस को मॉनिटर करना पड़ता है कि अब कब दोबारा वो इंटरफेस रेडी है डेटा को ट्रांसमिट करने के लिए, क्योंकि हम पहले से जानते हैं कि जो पेरिफेरल डिवाइस है और सीपीयू की जो प्रोसेसिंग स्पीड है, उन दोनों में बहुत डिफरेंस है। पेरिफेरल डिवाइसेस का जो स्पीड है वो बहुत स्लो है और सीपीयू बहुत तेज़ी से काम करता है। तो जिस स्पीड से सीपीयू डेटा को प्रोसेस कर सकता है, ट्रांसफ़र कर सकता है, पेरिफेरल डिवाइस उस स्पीड में डेटा को प्रोवाइड नहीं करा सकते सीपीयू को। तो सीपीयू अपना काम करने के बाद लगातार मॉनिटर करता रहता है उस इंटरफेस को कि दोबारा नेक्स्ट डेटा कब ट्रांसफ़र के लिए रेडी है, क्योंकि जनरली हम जानते हैं कि जो पेरिफेरल डिवाइसेस हैं ज़्यादातर सीरियल सीरियली डेटा को ट्रांसमिट करते हैं और जो सीपीयू है वो पैरेलल फैशन में ट्रांसमिट करता है। अब इस मेथड का ड्रॉबैक ये है कि सीपीयू जो कि बहुत एफिशिएंटली और बहुत जल्दी काम करता है, वो अननेसेसरीली प्रोग्राम लूप में रहता है जब तक कि पूरा डेटा ट्रांसमिट नहीं हो जाता। अब ये टाइम कंज्यूमिंग होने के साथ साथ सीपीयू को अननेसेसरीली बिज़ी रखता है, क्योंकि सीपीयू को इंतज़ार करना है या लगातार मॉनिटर करना है उस इंटरफेस को डेटा ट्रांसफ़र के लिए, चाहे सीपीयू काम कर रहा हो चाहे ना कर रहा हो, वो जनरली तो आइडियली है, क्योंकि वो सिर्फ़ इंतज़ार कर रहा है कि कब दोबारा डेटा इंटरफेस रजिस्टर में रेडी हो और उसे ट्रांसफ़र कर पाए सीपीयू रजिस्टर में। तो ये प्रोग्राम्ड इनपुट आउटपुट जो मेथड है, मोड ऑफ़ ट्रांसफ़र है, इसका बहुत बड़ा ड्रॉबैक है। और इस ड्रॉबैक को ओवरकम करने के लिए दूसरा मेथड है interrupt initiated input output mode of transfer. इसमें भी होता क्या है कि सीपीयू इंटरमीडिएटरी लोकेशन डेस्टिनेशन की तरह काम करता है। डेटा ट्रांसफ़र वैसे ही होता है from peripheral device to CPU register और फिर सीपीयू रजिस्टर से नेक्स्ट स्टेप में मेमोरी में। लेकिन अभी तक जो पहला वाला मेथड था प्रोग्राम इनपुट आउटपुट, सीपीयू लगातार इंटरफेस रजिस्टर को मॉनिटर करता रहता था और जिसमें उसका बहुत समय वेस्ट होता था। तो एक दूसरा मेथड है interrupt initiated input output method. इसमें सीपीयू को लगातार इंटरफेस को मॉनिटर करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि इंटरप्ट फैसिलिटी और स्पेशल कमांड्स की मदद से जो इंटरफेस है वो सीपीयू को सिग्नल भेजता है कि अब इंटरफेस रजिस्टर में डेटा आ चुका है और वो तैयार है इंटरफेस सीपीयू को डेटा ट्रांसमिट करने के लिए। तो प्रोग्राम्ड इनपुट आउटपुट मेथड में जो लगातार सीपीयू को लगा मॉनिटर करना पड़ता था इंटरफेस रजिस्टर को, अब उसकी ज़रूरत नहीं है। अब क्या है, जो इंटरफेस है वो एक इंटरप्ट जनरेट करता है सीपीयू के लिए जब भी उसके पास डेटा होता है ट्रांस, ट्रांसफ़र करने के लिए। तो उसका फ़ायदा क्या है? इसका फ़ायदा यह है कि सीपीयू को लगातार इंटरफेस को मॉनिटर करने की ज़रूरत ही नहीं है इस तरीके में इंटरप्ट इनिशिएटेड इनपुट आउटपुट में। जब भी इंटरफेस के पास डेटा ट्रांसमिट के लिए होगा, वो खुद ही सीपीयू को एक इंटरप्ट सिग्नल भेज देगा कि now I am ready to exchange data with CPU. तो जब भी इंटरफेस के पास डेटा होगा वो इंटरप्ट सिग्नल भेजेगा सीपीयू को। सीपीयू सीपीयू उस टाइम पे जो भी इंस्ट्रक्शन को प्रोसेस कर रहा होगा उसे मोमेंटरीली हॉल्ट करेगा और डेटा को ट्रांसमिट करना शुरू कर देगा इंटरफेस से सीपीयू रजिस्टर में। और फिर जब ये ट्रांसफ़र हो जाएगा तो सीपीयू दोबारा इंटरफेस को मॉनिटर नहीं करता रहेगा। वो जहाँ पे जिस इंस्ट्रक्शन का एग्जीक्यूशन उसने बीच में इंटरप्ट किया था उसको दोबारा प्रोसेस करना शुरू कर देगा। और इस बीच जो इनपुट आउटपुट डिवाइस है वो दोबारा इंटरफेस रजिस्टर में डेटा ट्रांसमिट कर सकता है। तो पिछले तरीके में प्रोग्राम इनपुट आउटपुट मेथड में सीपीयू और कुछ काम नहीं कर पा रहा था। इसमें क्या है, दो इंस्ट्रक्शन या ऑपरेंड के ट्रांसफ़र के बीच में जो समय है, जो सीपीयू को पिछले मेथड में प्रोग्राम इनपुट आउटपुट मेथड में वेस्ट करना पड़ता था, उस टाइम को सीपीयू यूटिलाइज कर सकता है किसी और इंस्ट्रक्शन को, कोई और काम, क्योंकि कंप्यूटर तो मल्टीटास्किंग होता है, उसमें बहुत सारे प्रोग्राम एक साथ एग्जीक्यूट हो रहे होते हैं, तो वो दूसरे मीनिंगफुल काम को एग्जीक्यूट कर सकता है, इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट कर सकता है उस बीच में, जिस बीच में उसे वेट करना पड़ता है दो डेटा एलिमेंट्स को ट्रांसफ़र करना। क्योंकि पहले जब हम बात कर चुके हैं कि जो इनपुट आउटपुट डिवाइसेस हैं और जो सीपीयू की स्पीड है उन दोनों में मिसमैच है। सीपीयू बहुत तेज काम करता है, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस जिस रेट पे डेटा को ट्रांसमिट करते हैं वो सीपीयू के कंपैरिजन में बहुत स्लो होती है। तो दो इंस्ट्रक्शंस को ट्रांसफर करने के बीच में बहुत सारा टाइम सीपीयू आइडियली वेस्ट करता था input program input output method में। इंटरप्ट इनिशिएटेड मेथड में वो जो बीच का टाइम है दो इंस्ट्रक्शन को ट्रांसमिट करने के बीच में जो वेटिंग पीरियड है, उस पीरियड में सीपीयू कोई और काम कर सकता है।
और ये कैसे पॉसिबल हुआ? ये पॉसिबल हुआ इंटरप्ट सिग्नल की मदद से, क्योंकि सीपीयू को अब आपने जो एक ज़िम्मेदारी दी थी पहले इंटरफेस को लगातार मॉनिटर करने की, वो ज़िम्मेदारी हटा ली है। अब इंटरप्ट सॉरी इंटरफेस यूनिट खुद ही एक इंटरप्ट जनरेट करके सीपीयू को सिग्नल देता है कि मेरे पास अब दोबारा डेटा आ चुका है, अब आप इसे ट्रांसफ़र कर लीजिए सीपीयू रजिस्टर में। और जैसे ही सीपीयू को सिग्नल मिलता है, सीपीयू जिस भी इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट कर रहा होता है उसे थोड़ी देर के लिए रोकता है और डेटा को ट्रांसफ़र करता है, यानी डेटा ट्रांसफ़र जो इंस्ट्रक्शन है उसे एग्जीक्यूट करता है और उसको करने के बाद दोबारा जिस इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करना उसने होल्ड किया था उसे दोबारा एग्जीक्यूट करना शुरू कर देता है। और इस मेथड को हम कहते हैं interrupt initiated input output mode of transfer. ये जो दो पहले मेथड हैं, प्रोग्राम इनपुट आउटपुट और interrupt initiated input output method, इसमें जो डेटा ट्रांसमिट होता है पेरिफेरल डिवाइसेस और मेमोरी के बीच में, उसमें सीपीयू इंटरमीडिएटरी का भूमिका निभाता है। यानी कि अगर इनपुट आउटपुट डिवाइस को मेमोरी में कोई डेटा स्टोर करना है तो पहले वो सीपीयू में भेजता है और फिर सीपीयू उसे भेजता है मेमोरी में। इसका मतलब पेरिफेरल डिवाइसेस और मेमोरी के बीच में डायरेक्ट कम्युनिकेशन नहीं होता है। अब हम बात करते हैं तीसरे मेथड की, जिसे हम कहते हैं डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस। जैसा कि नाम से ही पता लग पा रहा है, इसमें मेमोरी को डायरेक्ट एक्सेस कर पाता है input output device. Direct memory access को हम डीएमए भी कहते हैं। और इस मेथड में जो डेटा ट्रांसफर है इंटरफेस और मेमोरी के बीच में, वो वाया मेमोरी बस के होता है। इस मेथड में सीपीयू इनिशिएट ज़रूर करता है ट्रांसफ़र को, लेकिन एक बार जब डेटा ट्रांसफ़र इनिशिएट हो जाता है तो फिर सीपीयू का कोई रोल नहीं रहता। हाँ, बीच-बीच में सीपीयू मॉनिटर ज़रूर करता है कि अब तक कितना डेटा ट्रांसमिट हो चुका है। डेटा ट्रांसफ़र को इनिशिएट करते वक्त सीपीयू इंटरफेस यूनिट को बताता है कि जिस मेमोरी ब्लॉक को उसने ट्रांसफ़र करना है उसका स्टार्टिंग एड्रेस क्या है और कितने वर्ड्स उस स्टार्टिंग एड्रेस से आगे के उसे ट्रांसमिट कर किए जाने हैं। और इस ट्रांसफ़र को इनिशिएट करने के बाद सीपीयू अपने दूसरे कामों में लग जाता है। और जिस वक्त ये ट्रांसफ़र किया जाता है डेटा का, डीएमए मेमोरी बस के थ्रू कुछ मेमोरी साइकिल्स को रिक्वेस्ट करता है। और जब मेमोरी कंट्रोलर द्वारा ये रिक्वेस्ट ग्रांट कर दी जाती है, तब डीएमए डेटा को डायरेक्टली ट्रांसफ़र कर देता है मेमोरी में। इसे हम direct memory access mode of transfer कहते हैं। इस मेथड में सीपीयू जो अपने मेमोरी एक्सेस ऑपरेशंस हैं उसको कुछ टाइम के लिए डिले कर देता है ताकि Direct memory input output transfer किया जा सके। और चूँकि पेरिफेरल्स की जो स्पीड है, वो सीपीयू से बहुत स्लो होती है, इनपुट आउटपुट मेमोरी ट्रांसफ़र जो होते हैं, वो साधारणतया कम होते हैं, कम होते हैं अगर हम उसकी तुलना करें प्रोसेसर एक्सेस से मेमोरी के। तो इस लेक्चर में हमने थ्री MODES OF TRANSFER की बात की, program input output mode, interrupt initiated interrupt initiated input output mode और थर्ड डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस। पहले और दूसरे मेथड में जो सीपीयू है वो एक इंटरमीडिएटरी की तरह वर्क करता है, जो भी इंटरफेस यूनिट के थ्रू या इनपुट आउटपुट डिवाइस के थ्रू मेमोरी में अगर डेटा ट्रांसमिट होना है तो पहले वो सीपीयू रजिस्टर में स्टोर होता है, फिर वहाँ से मेमोरी में स्टोर किया जाता है। इसे प्रोग्राम इनपुट आउटपुट मेथड इसलिए कहा जाता है कि प्रोग्राम में लिखे हुए इंस्ट्रक्शन के माध्यम से आप पहले इनपुट आउटपुट डिवाइस से रजिस्टर सीपीयू रजिस्टर में डेटा को ट्रांसमिट करते हैं और फिर दूसरे तरह के इंस्ट्रक्शन से आप सीपीयू रजिस्टर से मेमोरी में डेटा ट्रांसफ़र करते हैं। फिर दूसरा मेथड है इंटरप्ट इनिशिएटेड। इसमें क्या है, प्रोग्राम इनपुट आउटपुट मेथड में सीपीयू को लगातार मॉनिटरिंग करनी पड़ती है इंटरफेस यूनिट की, जिसमें उसका टाइम वेस्ट होता है। तो इंटरप्ट इनिशिएटेड मेथड में सीपीयू की ज़रूरत नहीं है बार बार इंटरफेस यूनिट को मॉनिटर करने की। जब भी डेटा अवेलेबल होता है इंटरफेस रजिस्टर में ट्रांसमिट करने के लिए, जो इंटरफेस है वो खुद ही सिग्नल भेज देता है सीपीयू को एक इंटरप्ट के माध्यम से कि अब वो इंटरफेस यूनिट तैयार है डेटा ट्रांसफ़र के लिए। तो इसलिए इसको interrupt initiated input output mode of transfer कहते हैं। तीसरा मेथड है डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस मेथड। इसमें सीपीयू इनिशिएट तो ज़रूर करता है मेमोरी के ट्रांसफ़र को, लेकिन जिस वक्त मेमोरी में मेमोरी और इनपुट आउटपुट डिवाइस के बीच में एक्चुअली डेटा ट्रांसमिट होता है, सीपीयू कोई रोल अदा नहीं करता। जो इनपुट आउटपुट डिवाइस है वो डायरेक्टली मेमोरी से कोऑर्डिनेट करके डेटा ट्रांसमिट कर लेती है।